ये जो 30 से 40 लाख लोग रोज दिन रात ट्रेनिंग कर रहे थे, दो साल का वेट कर रहे थे कि ओपनिंग आएगी तो उनकी भर्ती होगी, ये उनके लिए बहुत बड़ा सरप्राइज है। ऐसा कर करके 10 से 15 साल में कम मैन पावर, ज्यादा वेपन और बिना पेंशन वाली आर्मी खड़ी हो जाएगी। इंडिया जहां पे जॉब की इतनी दिक्कत है, वहां दो साल भी आप अगर कर दोगे तो लाखों में फॉर्म भरे जाएंगे। लेकिन इसे जॉब देना नहीं कहते हैं, फिर इसे मजबूरी का फायदा उठाना कहते हैं। आप बताओ, आप भेज दोगे अपने बच्चे को या फिर अपने छोटे भाई को 20 से 21 लाख रुपए के लिए गोली खाने के लिए? और जब ये लोग चार साल के बाद इंटरव्यू में बैठेंगे तो सबसे पहला क्वेश्चन वही टिपिकल कॉर्पोरेट वाला ही होगा इनसे कि आप वहां पर रिजेक्ट किस वजह से हुए, क्यों आप 25% में नहीं पहुंच पाए। देखिए, अगर किसी को Armed forces में जाना होता है तो उसके लिए दो तरीके हैं। पहला है परमानेंट कमीशन और दूसरा है शॉर्ट सर्विस कमीशन एसएससी। अब ये परमानेंट कमीशन क्या होता है? देखिए, आर्मी के अंदर हर विंग की अलग-अलग एज होती है। किसी विंग के अंदर यंग लोगों की जरूरत होती है तो वहां 40 साल तक की सर्विसेज होती है, किसी विंग में 50 साल की जरूरत होती है। तो ऐसे करके हर विंग की अलग-अलग एज होती है। परमानेंट कमीशन में अगर आप जाते हो तो जिस विंग में आप जाते हो उस पर्टिकुलर विंग की डिसाइडेड एज तक आपको जॉब करनी होगी। उसके बाद आप रिटायर हो गए और उसके बाद आपको एक एक्स सर्विस मैन के बेनिफिट मिलेंगे, जैसे कि पेंशन, ग्रेजुटी वगैरह। वहीं अगर एसएससी शॉर्ट सर्विस कमीशन में आपका होता है तो वहां पे आपको 10 साल तक जॉब करनी होगी, कुछ केसेस में एक्सटेंड होकर 14 साल तक हो जाती है। उसके बाद आप रिटायर हो जाओगे, लेकिन आपको कोई पेंशन वगैरह नहीं मिलेगी। देखिए, ये तो बात हो गई परमानेंट और शॉर्ट सर्विस कमीशन की, जिसको हमने बेनिफिट और रिटायरमेंट के बेसिस पे बांट दिया। Armed forces के अंदर आप किस रैंक पे जाओगे, इसके भी दो लेवल होते हैं। एक तो आप ऑफिसर रैंक पे एंट्री करते हो, जैसे लेफ्टिनेंट वगैरह। दूसरी एंट्री होती है जवान या फिर सिपाही के लेवल पे। इसके बाद आपके एक्सपीरियंसेस और एक्सपर्टीज के बेसिस पे आपका प्रमोशन होता है। तो देखिए, ये जो नई पॉलिसी आई है, इसमें एक तरह से आप ये समझ लीजिए कि permanent commission, short service commission के साथ साथ एक चीज और जुड़ गई है, Agnipath. तो इससे पहले कि हम डिस्कस करें कि Agnipath है क्या चीज, एक चीज आप समझ लीजिए। जैसे मैंने आपको बताया कि दो लेवल पे एंट्री होती है Armed forces के अंदर, एक ऑफिसर रैंक पे, दूसरी जवान या फिर सिपाही के लेवल पे। तो जो ऑफिसर रैंक की भर्ती होती थी वो जैसे पहले हो रही थी बिल्कुल वैसे ही होती रहेगी, उसमें कोई चेंजेस नहीं है। तो ये जो सारा डिस्कशन चलेगा, ये चलेगा जवान यानी कि जो सैनिक लेवल पे है उनके ऊपर चलेगा। ये जो Agnipath Scheme भी आई है ये सिर्फ सैनिकों यानी कि जो जवान है उनकी भर्ती के लिए आई है। Agneepath Scheme का ऑफिसर रैंक की एंट्री से कोई लेना देना नहीं है, वो जैसे पहले चल रही थी वो वैसे ही चलती रहेगी। अब इसमें कुछ लोगों को ये भी लग रहा है कि पहले जो भर्ती चल रही थी वो एज इट इज चलती रहेगी, उसके साथ साथ में ये एक और स्कीम आ गई है Agnipath. तो देखिए, ऐसा बिल्कुल नहीं है। इंडियन एक्सप्रेस का एक आर्टिकल है, ये एक बार आप पढ़ लीजिएगा, इसमें क्लियरली मेंशन है कि ये ऑप्शनल नहीं है। अब अगर किसी को सैनिक लेवल, इस चीज पे ध्यान रखिएगा, सैनिक लेवल, ऑफिसर रैंक की बात नहीं कर रहा हूं मैं, सैनिक लेवल पे अगर किसी को फौज में जाना है तो उसको सिर्फ और सिर्फ एक ही तरीके से एंट्री मिलेगी, वो है Agnipath.
अब इससे पहले कि Agnipath क्यों है, लोग क्यों इससे नाराज हैं, ये गलत है सही है, ये डिस्कस करें, पहले ये देख लेते हैं कि Agnipath scheme है क्या। देखिए, जिसकी भी एज साढ़े सत्रह से इक्कीस साल के बीच में है और वो टेंथ या ट्वेल्थ पास है, वो इस Agnipath scheme में अप्लाई कर सकता है। और इसमें सेम वही रिक्रूटमेंट प्रोसेस फॉलो होगा जो इससे पहले होता था। सेम वही फिजिकल, मेडिकल एग्जाम, एक एक चीज सेम होगी रिक्रूटमेंट प्रोसेस में, कुछ भी चेंज नहीं होगा। जैसे पहले अवार्ड्स और रिवॉर्ड्स मिलते थे, परमवीर चक्र वगैरह, एक एक चीज सेम रहेगी। अभी फीमेल्स के लिए ओपनिंग नहीं है, लेकिन बोला गया है कि आगे चल के ओपनिंग हो जाएगी फीमेल्स के लिए भी। आज से नब्बे दिन बाद रिक्रूटमेंट स्टार्ट हो जाएगा, जिसमें फोर्टी सिक्स थाउजेंड जवानों को भर्ती किया जाएगा। पहले जो सैलरी मिलती थी उससे ज्यादा सैलरी मिलेगी। इससे पहले जो सैलरी मिलती थी वो शुरू के चार साल इक्कीस हजार सात सौ मिलती थी, लेकिन Agnipath scheme में हर साल बढ़ेगी। पहले साल में तीस हजार, दूसरे साल में तैंतीस हजार, तीसरे साल में छत्तीस हजार पांच सौ और चौथे साल में चालीस हजार मिलेगी। ये जो सैलरी है ये अग्निवीरों को इन हैंड सैलरी कम मिलेगी, क्योंकि इस सैलरी में जो थर्टी परसेंट है वो अग्निवीर फंड में जाएगा और इतने ही पैसे गवर्नमेंट भी अग्निवीर फंड में जमा करेगी, जैसे कि पीएफ में होता है, सेम वैसे ही चीज होगी। उसके बाद लास्ट में आपको मिलेंगे eleven lakh seventy one thousand rupees, ताकि आप जब चार साल के बाद रिटायर हो फौज से तो आपके हाथ में कुछ पैसा हो। और ये जो फंड है आपका, इसके अगेंस्ट में आप चाहो तो अट्ठारह लाख तक का लोन भी ले सकते हो और अड़तालीस लाख का इंश्योरेंस भी मिलेगा जब तक आप अग्निवीर हो या फिर सर्विस में हो जब तक आप। देखिए, इसमें जो आपका टेन्योर होगा वो सिर्फ चार साल का होगा। उसके बाद पच्चीस परसेंट अग्निवीरों को आर्मी में लिया जाएगा, बाकी जो पचहत्तर परसेंट बचेंगे उनको घर जाना होगा। इस पूरे चार साल में तीन साल स्किल बेस्ड बैचलर डिग्री का भी अरेंजमेंट किया गया है। इसमें आर्मी, नेवी और एयरफोर्स का इग्नू के साथ एक एमओयू साइन होगा, जिसमें अग्निवीर बैचलर डिग्री के लिए एनरोल कर सकेंगे। इसमें कई एंट्री और एग्जिट ऑप्शंस मिलेंगे पहले साल में आपको। पहले साल पे सर्टिफिकेट, दूसरे साल पे डिप्लोमा, तीसरे साल पे डिग्री मिलेगी। इसमें पचास परसेंट मार्क्स जो आप टेक्निकल और नॉन टेक्निकल स्किल सीखोगे उसके होंगे, बाकी पचास percent marks economics, history, political science, ये सब सब्जेक्ट्स के होंगे, जो आप क्रेडिट सिस्टम से यूनिवर्सिटी से भी अवेल कर सकते हो। तो पढ़ाई की जो दिक्कत है वो भी नहीं होगी। अब देखिए, पॉलिसी तो बहुत अच्छी लग रही है, पैसा पहले से ज़्यादा है, लोन मिल रहा है, जो इतने टाइम से भर्ती रुकी हुई थी अब फोर्टी सिक्स थाउजेंड वैकेंसी आ गई है, एग्जिट होने पे ग्यारह लाख का अमाउंट भी मिल रहा है, और जो लोग पिछले दो साल से वेट कर रहे थे उनके लिए तेईस साल की एज कर दी गई है। इसको ये मत समझिएगा कि हर किसी की एज तेईस साल कर दी गई है, जो पहला बैच है उसके लिए दो साल एज बढ़ाई गई है, बाकी जो एज लिमिट है वो साढ़े सत्रह से इक्कीस साल की है। और इसमें यह भी कहा जा रहा है कि क्योंकि जब आप यहाँ से निकलोगे तो आप ज़्यादा डिसिप्लिन रहोगे, एक्सपीरियंस रहेगा आपके पास, तो जब आप यहाँ से निकल के सोसाइटी में जाओगे तो जॉब्स में भी आपको प्रेफरेंसेस मिलेंगी। पुलिस, सीएपीएफ, आसाम राइफल्स में भी प्रेफरेंस मिलेगी। अभी गवर्नमेंट ने यह भी अनाउंस किया है कि दस परसेंट का रिजर्वेशन भी मिलेगा आपको। अब आप कहोगे पहले ज़्यादा सैलरी है, सारी चीज़ें अच्छी हैं, बेनिफिट भी मिल रहे हैं, तो लोग प्रोटेस्ट क्यों कर रहे हैं? तो देखिए, जितना सिंपल दिख रहा है इतना सिंपल है नहीं।
पहली चीज मेडिकल बेनिफिट जो जवान और उसकी फैमिली को मिलते थे वो अब नहीं मिलेंगे। pension नहीं मिलेगी, ग्रेचुटी नहीं मिलेगी। ये जो 11 लाख मिल रहे हैं ये वन टाइम अमाउंट है। अगर आप इसको कंपेयर करोगे मेडिकल और बाकी बेनिफिट से तो काफी कम है ये। दूसरी चीज, अगर किसी वजह से अग्निवीर की जान जाती है तो जो बेनिफिट मिल रहे हैं वो सेम नहीं है जो एक रेगुलर आर्मी के जवान को मिलते हैं। रेगुलर सोल्जर जब शहीद होता है तो उसकी फैमिली को भी लाइफ टाइम बेनिफिट मिलते हैं। जो एक तरह का क्लास डिफरेंस हम बाकी के गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में देखते हैं, जो एडहॉक और कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड एम्प्लॉय और परमानेंट एम्प्लॉय में होता है, कुछ उसी तरीके का सिस्टम यहां भी इंट्रोड्यूस हो गया है। इस पूरी सिचुएशन में ऐसा नहीं लग रहा कि आर्मी की भर्ती हो रही है, ऐसा लग रहा है कि चार साल का ट्रेनिंग प्रोग्राम होगा, उसके बाद डिसाइड होगा कि लाइफ में होगा क्या। पहले जैसे गांव में फौज में नौकरी मिलते ही शादी फिक्स कर दी जाती थी, एक जवान और उसके घर वाले अपने आप को सिक्योर और सेटल्ड फील करते थे। अब वो चीज नहीं हो पाएगी। अब लड़की का बाप भी वेट करेगा कि देख लो पहले 25% में नंबर आता है कि नहीं। आप एसएससी शॉर्ट सर्विस कमीशन का एग्जांपल देके Agnipath से कंपेयर कर सकते हो, लेकिन एसएससी में काफी टाइम मिलता है, 10 से 14 साल तक का टाइम मिलता है, और वो भी एक फेयर स्कीम नहीं है एक सोल्जर के लिए। अगर वो फेयर होती इतनी तो pension को लेकर कोर्टों में इतने केस नहीं चल रहे होते एसएससी वालों के। एक जो गवर्नमेंट का चपरासी होता है उसका भी जो रिटायरमेंट प्लान है वो अग्निवीरों से ज्यादा अच्छा है। रेगुलर भर्ती जो होती है अगर उसके साथ साथ ये उसके पैरेलल में स्कीम आई होती तो बहुत ही अच्छा गिफ्ट होता हर किसी के लिए, लेकिन ऐसा है नहीं। देखिए, कई महीने पहले से इस स्कीम के बारे में बात हो रही है और जो पॉलिसी मेकर्स हैं उनको बहुत अच्छे से पता था कि जैसे ही पॉलिसी आएगी सबसे बड़ा क्वेश्चन यही होगा कि पहले जो भर्तियां हो रही थी उसके साथ साथ ये स्कीम चलेगी या फिर ये अलग से चलेगी। लेकिन पूरी मीडिया ब्रीफिंग में जब इस चीज को इंट्रोड्यूस किया गया, पूरी मीडिया ब्रीफिंग में इस क्वेश्चन से बचा गया, इसका जिक्र तक नहीं हुआ। जबकि एक दिन पहले यह जरूर बता दिया गया कि 18 महीने में 10 लाख जॉब्स मिलेंगी, ताकि लोग कंफ्यूज ना हो जाएं Agnipath scheme और बाकी जॉब्स ओपनिंग में। इतनी समझ है इनमें, एक दिन पहले ही बता दी ये चीज। लेकिन आप 100 बार इनके स्पोक्स पर्सन से पूछ लो कि पुरानी भर्ती जो थी वो एज इट इज चलती रहेंगी, ये जो Agnipath scheme है ये पैरेलल में आई है, आपको गोलमोल जवाब मिलेंगे। आधे लोग अभी भी ये समझते हैं कि पैरेलल में आई है, जो पुरानी भर्ती वो एज इट इज चलती रहेंगी, जबकि ऐसा नहीं है। एक भर्ती रैली होती है जिसमें फिजिकल टेस्ट होता है, काफी टफ होता है वो। उस भर्ती रैली के लिए गांव में लड़के चार-चार साल तक दौड़ते हैं, रोज मेहनत करते हैं। अभी एक वीडियो वायरल हुआ था जिसमें मैकडी में काम करने वाला लड़का भाग रहा था रात में, वो उसी भर्ती के लिए दौड़ रहा था जो पिछले 2 साल से बंद है। और अब ये Agnipath आने के बाद वो भर्ती सिर्फ 4 साल की बची है। लोग चार-चार, पाँच-पाँच साल मेहनत करते हैं, सिर्फ 4 साल आर्मी में रहने के लिए नहीं करते हैं वो। ये जो 30 से 40 लाख लोग रोज दिन रात ट्रेनिंग कर रहे थे, 2 साल का वेट कर रहे थे कि ओपनिंग आएगी तो उनकी भर्ती होगी, ये उनके लिए बहुत बड़ा सरप्राइज है। आप सोच के देखिए एक बार, ये जो Agnipath scheme के जो बेनिफिट है, ये सरकार पहले जो रिक्रूटमेंट करती थी उसमें कुछ चेंजेस करके भी कर सकती थी। और ये जो यंगस्टर को डिसिप्लिन में लाना और एम्प्लॉयबल बनाने वाली बात है, ये चीज़ तो एनसीसी और टेरिटोरियल आर्मी में भी करी जा सकती थी, इंप्लीमेंट किया जा सकता था इसको, लेकिन ऐसा नहीं किया गया क्योंकि इसके पीछे काफ़ी चीज़ें हैं, वो हम डिस्कस करते हैं। देखिए, जो सारी चीज़ें इस तरीके से इंप्लीमेंट की गई हैं, इसके पीछे दो रीज़न है।
एक है डिफेंस में मैन पावर का एक्सपेंस, दूसरा है एवरेज एज आर्मी की। तो पहले मैन पावर का जो एक्सपेंस है वो डिस्कस करते हैं। जो ओवरऑल डिफेंस का बजट है वो है five lakh twenty five thousand crore, five point twenty five trillion, जिसमें से 1.19 ट्रिलियन यानी कि एक लाख उन्नीस हजार करोड़ pension में जाता है, सेम इतना ही सैलरी में जाता है और इसके बाद फूड और बाकी चीजों में जाता है। अभी कोई आर्मी में 40 साल अगर सर्विस देता है तो सर्विस पूरी होने के बाद 40 साल तक उसको pension मिलती है। पूरे डिफेंस बजट में से 3 लाख करोड़ से ज्यादा इन एक्सपेंसेस में जाता है और जो वेपन मॉडर्नाइजेशन, नए वेपन ऐड करना, नई टेक्नोलॉजी इंप्लीमेंट करना, इन सब के लिए बहुत ही कम पैसा बचता है। इसको एक एग्जांपल से समझते हैं, चाहे यूएस हो, रशिया हो, इन सबसे हमारी आर्मी मैन पावर में काफी ज्यादा है, 14 लाख से भी ज्यादा है मैन पावर है हमारे पास। लेकिन आज की डेट में अगर लड़ाई हो जाए तो हम लोग बैकफुट पे आ जाएंगे, क्योंकि उनके पास ज्यादा अच्छे वेपन और टेक्नोलॉजी है। तो एक्चुअल में अगर आर्मी को आगे बढ़ना है तो वेपन का मॉडर्नाइजेशन बहुत ही जरूरी है और ये चीज हमको रियलाइज हो चुकी है। लेकिन बजट तो उतना ही है इंडिया के पास, क्योंकि फिर बाकी डिपार्टमेंट कैसे रन होंगे। लेकिन एक तरीका है, अगर मैन पावर कम कर दिया जाए तो जो एक्सपेंस होगा वो कम हो जाएगा और वो पैसा हम वेपन के ऊपर खर्च कर सकते हैं। ऐसा बाकी कंट्रीज भी कर रही हैं, अपनी मैन पावर कम कर रही हैं, उससे ज्यादा पैसा वो टेक्नोलॉजी पे खर्च कर रही हैं। दूसरी चीज है एवरेज एज। सुब्रमण्यम कमेटी जो कारगिल वॉर के बाद बैठी थी, उसने भी ये चीज कही थी कि एवरेज एज आर्मी की कम होनी चाहिए, क्योंकि जो 22-23 साल का जवान जितनी तेजी से पहाड़ पे चढ़ पाएगा उतनी तेजी से एक 32 साल का सिपाही नहीं चढ़ पाएगा। तो जो रेशियो है वो वन बाय वन का होना चाहिए, मतलब कि यंग और सीनियर का कॉम्बिनेशन होना चाहिए 50-50% का। अभी जो एवरेज एज है आर्मी की वो 32 इयर्स है। डिफेंस काफी टाइम से इस पे काम कर रहा है कि आर्मी की जो एवरेज एज है वो कम हो जाए, और इंडिया एक यंग कंट्री है, यहाँ पे यूथ ज्यादा है, तो अगर एक सही पॉलिसी इंप्लीमेंट कर दी जाए तो बड़ी आसानी से अचीव हो सकता है। तो ये जो एवरेज एज है आर्मी की और ये जो मैन पावर पे जो इतना एक्सपेंस हो रहा है, इन दोनों चीजों का सोल्यूशन है Agnipath Scheme. देखिए, हर साल 60,000 के करीब आर्मी से रिटायर होते हैं और हर साल अलग-अलग रेजिमेंट में इतने ही हायर होते हैं। One lakh sixty five thousand recruitment हुए थे 2017, 18 और 19, इन 3 सालों में। उसके बाद से रिक्रूटमेंट बंद हो गई और ये मैं खुद नहीं बोल रहा हूं, ये डिटेल श्रीपद नायक जी ने लोकसभा में बताई थी। 2019 से लेके आज तक उसके बाद रिक्रूटमेंट बंद है। इसका मतलब कि one lakh sixty five thousand और अभी तक ज्वाइन हो जाने चाहिए थे, लेकिन नहीं हुए। मतलब कि one lakh sixty five thousand लोगों की शॉर्टेज है हमारी Armed forces में, और 2 साल से हायरिंग बंद है, तो जो एवरेज एज है वो भी और बढ़ गई होगी। और जब इनसे पूछा जाता है कि 3 साल भर्ती क्यों नहीं हुई, ये हायरिंग रुकी क्यों रही, तो ये रीजन दिया जाता है कि कोविड की वजह से नहीं हुई। हालांकि जब इलेक्शन होते हैं, रैलियां होती हैं, ये सारी कोई भी चीज नहीं रुकी, लेकिन अगर जवान इकट्ठे हो जाते रिक्रूटमेंट के लिए तो वो दिक्कत हो जाती। अब देखिए, Agnipath Scheme आ चुकी है। One lakh sixty five thousand जो आर्मी मैन है उनकी शॉर्टेज ऑलरेडी थी। Agnipath Scheme आ जाने से शॉर्टेज पूरी हो जानी चाहिए, लेकिन शॉर्टेज पूरी नहीं होगी बल्कि आर्मी कम होगी।
अभी आपको समझ में आ जाएगा कैसे। Agnipath Scheme में 46,000 भर्ती आई हैं। अब आप 46,000 का 25 परसेंट लगाएं, लगभग 12,000 के करीब होगा, 11,500 होता है, आप 12,000 मान लो, यानी कि 12,000 के करीब एंट्री होगी आर्मी में। जो पहले 60,000 हर साल होती थी, अब 12,000 होंगी। और ये जो मैथ्स है, ये ऐसा नहीं है कि जिसने स्कीम बनाई है उसको पता नहीं थी, उसको बहुत अच्छे से पता थी, लेकिन जब आर्मी में मैन पावर कम करना ही टारगेट है तो दिक्कत किस बात की है। ऐसा कर करके 10 से 15 साल में कम मैन पावर, ज्यादा वेपन और बिना पेंशन वाली आर्मी खड़ी हो जाएगी। अगर यही चीज डायरेक्ट की जाती तो बहुत ज्यादा दिक्कत होती। ये जो करोड़पति एमपी एमएलए आजीवन पेंशन उठाते हैं, कुछ एमपी तो जो एमएलए बनते हैं बाद में वो दो दो बार पेंशन उठाते हैं, उनके लिए अगर इस लेवल की स्ट्रेटेजी बनाई गई होती या ये स्कीम लाई गई होती तो बहुत ज़्यादा अच्छा रहता। एक चीज़ और इसमें कि इस पर्टिकुलर एज में लोग अनमैरिड रहेंगे, साढ़े सत्रह से इक्कीस प्लस चार पच्चीस, तो साढ़े सत्रह से पच्चीस साल की उम्र में लोग अनमैरिड रहेंगे। और जब चार साल कंप्लीट करके निकलेंगे उसके बाद कोई लाइबिलिटी नहीं है गवर्नमेंट की इस स्कीम के हिसाब से। जो फैमिली के बेनिफिट मिलते हैं, मेडिकल बेनिफिट, बाकी जितने भी बेनिफिट होते हैं, इससे भी कॉस्टिंग कम होगी। तो इससे अच्छी बात क्या हो सकती है पॉलिसी मेकर्स के लिए कि दोनों हाथ घी में और मुंह कढ़ाई में। लेकिन एक्सपर्ट्स के हिसाब से जिस मोटिव से इसको इंप्लीमेंट कर रही है सरकार वो भी उतना परफेक्ट नहीं है। एक जवान को ट्रेन करने में करीब 80 से 90 लाख रुपए का खर्चा आता है। अगर इन जनरल इसको एक करोड़ मान लो समझाने के लिए, तो पहले इतना पैसा जब एक जवान पे लगता था तो वो जवान करीब 40 साल तक आर्मी सर्व करता था। लेकिन अब ये जो अग्निवीर आप ट्रेन करोगे, इनकी ट्रेनिंग और एग्जाम में पैसा उतना ही लगेगा, लेकिन आप इनसे सर्विस सिर्फ चार साल की ही ले पाओगे। इतना पैसा लगा के आप चार साल बाद उसको सोसाइटी में छोड़ दोगे। मतलब कि आपको अगर एक 40 साल की सर्विस लेनी है तो उसके लिए आपको 10 अग्निवीर लगेंगे जो पहले एक लगते थे। तो देखा जाए तो ये भी एक नुकसान है। देखिए जो स्कीम है ये अभी भी एक अच्छी स्कीम बन सकती है। इसमें बस आपको इतना करना है कि इतना पैसा लगा के जो आपने जवान ट्रेन किए हैं, इनको चार साल बाद सोसाइटी में छोड़ने की बजाय कहीं पे आप यूज कर लो इनको। आप इनको C A P F, B S F, I T B P में यूज कर लो, कोई बुरा नहीं मानेगा, सब आपके इस फैसले को welcome करेंगे और आपका भी मोटिव पूरा हो जाएगा और लोग भी खुश हो जाएंगे। देखिए गवर्नमेंट की इंटेंशन पे डाउट नहीं है, ऐसा नहीं है कि गवर्नमेंट कोई साजिश कर रही है। I am sure government ने बहुत ही सोच समझ के लिमिटेड बजट को कैसे अच्छे से यूज किया जाए उसी डायरेक्शन में कदम उठाया होगा। इनफैक्ट कम से कम सोचा तो सही कि इंडिया के अंदर डिफेंस रिफॉर्म की ज़रूरत है। जो बाकी गवर्नमेंट थी वो कभी हाथ नहीं डालती थी लोगों की नाराज़गी की वजह से, कम से कम इस गवर्नमेंट ने ये कदम तो उठाया। लेकिन ये आपको मानना पड़ेगा कि एग्जीक्यूशन में इशू है, इसीलिए लोग इतना सवाल उठा रहे हैं। बस इन चार साल के बाद जो आप इनको सोसाइटी में छोड़ रहे हैं, इसके बाद इनको आप कहीं यूटिलाइज कर लीजिए तो भी लोग आपके एफर्ट्स को अप्रिशिएट करेंगे। ये जो एक पैटर्न है ना कि कोई अच्छी स्कीम दिखी उसको तुरंत लागू कर दो बिना कोई पायलट प्रोजेक्ट के, ये गलत है। असल बात यह है कि इसमें और डिस्कशन और सोच और विचार की ज़रूरत थी। आप कह रहे हो कि बहुत ही सोच समझ के डिसीजन लिया गया, लोगों से पूछ के ये फैसले लिए गए, लेकिन अगर ऐसा होता तो चार पाँच दिन के अंदर दो दो बार चेंजेस नहीं होते, कभी एज को लेके, कभी दस परसेंट रिजर्वेशन को लेके। अगर आर्मी, नेवी, एयरफोर्स इनके जो हेड हैं, इनकी बात अगर आप अलग रख दो तो उनके नीचे आप देखोगे, आप नोटिस करोगे कि जितने भी रिटायर, सर्विंग, मेजर और जनरल्स हैं, सब कह रहे हैं कि इसमें इंप्रूवमेंट की जरूरत है। Major general GD Bakshi ji, major Gaurav Arya sir, ये सब थ्रू आउट आपकी पॉलिसी को सपोर्ट करते आए, लेकिन इनके आप ट्वीट उठा के देखोगे, ये सब कह रहे हैं कि इंप्रूवमेंट की जरूरत है। और इन सबको भी अगर आप छोड़ दो, जनरल वी के सिंह, इनसे कई बार पूछा गया, इन्होंने बोला कि पॉलिसी बनते टाइम ये इन्वॉल्व नहीं थे, जबकि इतने एक्सपीरियंस हैं, एक दो फायदे तो ऐसे ही चलते फिरते गिनवा सकते थे, लेकिन इन्होंने नहीं गिनवाए, क्योंकि फौजी भले ही नेता बन जाए लेकिन वो फौज के फायदे और नुकसान बहुत ही अच्छे से समझता है। देखिए, मीडिया में कई लोग हैं इस चीज़ को बोल रहे हैं कि 21 से 22 लाख तक मिल रहे हैं चार साल के अंदर, और क्या चाहिए, फिर इस पैसे को कॉर्पोरेट जॉब से कंपेयर कर रहे हैं। देखिए, आर्मी को एक कॉर्पोरेट जॉब से कंपेयर करना बहुत ही गलत चीज़ है। आर्मी इंसान इसलिए ज्वाइन करता है क्योंकि एक जज्बे की बात होती है, वो अपनी जान हथेली पे लेके देश की सेवा करने निकलता है। ये कोई मजाक की बात नहीं है। आप बताओ, आप भेज दोगे अपने बच्चे को या फिर अपने छोटे भाई को 20 से 21 लाख रुपए के लिए गोली खाने के लिए? आप नहीं भेजोगे। जब एक जवान अपनी जान हाथ में लेके देश की सेवा करने निकलता है तो उसको बस इतना ही चाहिए कि उसकी फैमिली सिक्योर रहे, जो बेनिफिट है उसकी फैमिली को मिल जाए। उसको चार साल के बाद अगर प्रोग्रामिंग सीख के कॉर्पोरेट में जॉब ही करनी होगी तो वो शुरू से ही प्रोग्रामिंग की ट्रेनिंग लेगा, वो क्यों इतना सब कुछ करेगा। चार साल बाद अगर किसी जवान को अपना बंदोबस्त देखना होगा तो आप उससे उस लेवल की मोटिवेशन एक्सपेक्ट नहीं कर सकते जो एक रेगुलर जवान में होती है। आर्मी में बॉन्डिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज होती है। चौथे साल में वो अपने बैचमेट को एक कॉम्पिटिशन समझेगा कि 25% में मेरा ही नंबर आ जाए। एक फुल्ली ट्रेंड जो कॉम्बैट रेडी सोल्जर्स होते हैं उनको सात से आठ साल लग जाते हैं। आप चार साल की ट्रेनिंग देके एस फोर हंड्रेड ऑपरेट नहीं करवा पाओगे उनसे। हालांकि लोग अभी भी फॉर्म भरेंगे, एग्जाम देने जाएंगे, हर किसी को ये चीज़ पता है, तभी ये स्कीम आई है कि इंडिया जहां पे जॉब की इतनी दिक्कत है वहां दो साल भी आप अगर कर दोगे तो लाखों में फॉर्म भरे जाएंगे। लेकिन इसे जॉब देना नहीं कहते हैं, फिर इसे मजबूरी का फायदा उठाना कहते हैं। आप कह रहे हो कि यहाँ से चार साल के बाद जब वो निकलेगा तो बहुत ही डिसिप्लिन्ड होगा, उसके रिज्यूमे में वेट होगा। देखिए, आज से पहले जितने भी एसएससी से रिटायर होकर निकले हैं उनको कहाँ जॉब मिली है और कितनी जॉब मिल गई है। अपने आसपास आप देखेंगे तो वो बैंक में सिक्योरिटी गार्ड लगे हुए हैं, किसी कंपनी में गार्ड बने हुए हैं। चलो, इसके काउंटर में आप ये भी कह सकते हो कि एसएससी के कंपैरेटिवली अग्निवीर और ज़्यादा यंग होंगे, इनके पास ज़्यादा टाइम होगा दोबारा अपनी लाइफ शुरू करने के लिए। देखिए, कॉर्पोरेट वर्ल्ड में अगर डिसिप्लिन से जॉब मिलती तो जो ये रिटायर एसएससी के जवान हैं इनको बैंक के बाहर एज अ गार्ड नहीं खड़ा होना पड़ता। जॉब मिलती है स्किल के बेसिस पे। चलो 15 परसेंट मैं टेक्निकल मान लूँ अगर, उसके बाद भी 80 से 85 परसेंट जो चार साल के बाद निकलेंगे वो डॉट नेट और जावा की स्किल सीख के नहीं निकलेंगे, ये लोग वेपन चलाने में माहिर होंगे। और जब ये लोग चार साल के बाद इंटरव्यू में बैठेंगे तो सबसे पहला क्वेश्चन वही टिपिकल कॉर्पोरेट वाला ही होगा इनसे कि आप वहां पर रिजेक्ट किस वजह से हुए।
क्यों आप 25 परसेंट में नहीं पहुंच पाए? कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि 30 से चालीस हज़ार जो अग्निवीर हैं वेपन में ट्रेंड होंगे, जब चौथे साल में रिजेक्ट होकर सोसाइटी में वापस आएंगे तो गलत एक्टिविटी करेंगे। देखिए, ऐसा बिल्कुल नहीं है। कोई भी आदमी अगर एक दिन के लिए भी आर्मी की ट्रेनिंग में जाता है या आर्मी में जाने की भी सोचता है तो कभी ऐसा काम नहीं कर सकता। ये सब बेकार की बात है। देखिए, लास्ट में एक चीज़ और कहना चाहूँगा, ये जो लोग दंगे कर रहे हैं, ट्रेन जला रहे हैं, पब्लिक प्रॉपर्टी का नुकसान कर रहे हैं, ये वही लोग हैं जिनका कभी ज़िंदगी में आर्मी में नहीं हो पाएगा, क्योंकि तैयारी तो इन लोगों ने कुछ करी नहीं थी, बस ये स्कीम का नाम सुना और दंगे करने आ गए। जिन लोगों में देश के लिए जज्बा है, जिन्होंने सच में मेहनत करी एग्जाम के लिए, वो देश की प्रॉपर्टी को कभी नुकसान नहीं पहुंचा सकते। अभी भी इस Agnipath के एग्जाम के लिए वो लोग जाएंगे और एग्जाम देंगे और निकालेंगे भी। चार साल की जगह आप दो साल भी कर दोगे तो भी वो लोग जाके एग्जाम दे के आएंगे। और लॉजिकली भी आप सोचो, ये जो ट्रेन आप जला रहे हो, ये जो पब्लिक प्रॉपर्टी आप जो डैमेज कर रहे हो, ये कोई नेता अपने घर से पूरा नहीं करेगा। ये जो नुकसान हो रहा है ये आपका और हमारा ही हो रहा है। देखिए, कोई भी अथॉरिटी हो उसको डर लगता है पीसफुल प्रोटेस्ट से। जब आप कोई वॉयलेंस करते हो या फिर पब्लिक प्रॉपर्टी को डैमेज करते हो, ये एक मौका मिल जाता है अथॉरिटी को सबको एक तराजू में तोल के मारने का और पीटने का। कहीं भी भीड़ इकट्ठी हो उसको मार के भगा दो। देखिए, पीसफुल तरीके से आप अपनी बात रखो। अगर पीसफुल तरीके से आप अपनी बात रख रहे हो, आपके साथ कुछ गलत हो रहा है, तो अपोजिशन बाहें फैला के आपका इंतजार कर रहा है। आप उनसे जाइए, उनको अपनी शिकायत करिए, वो आपकी मदद करेंगे। अपोजिशन के पास वैसे साल छः महीने में एक दो मौके आते हैं, उनकी पावर का यूज़ करिए और पीसफुली अपनी बात रखिए।